मेरे प्यारे दोस्तों, टेस्ट नंबर 50 का हमने 12 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे, उससे आगे के क्वेश्चन आज कंप्लीट करेंगे। अभी थोड़ा सा समय को लेकर मैनेज नहीं हो पा रहा, तो थोड़ा सा ना मैनेज आप लोग कर लीजिएगा, पर टेस्ट रेगुलर रहेंगे, चाहे वो 10 क्वेश्चन रहे या 25 क्वेश्चन रहे या 30 क्वेश्चन रहे या 15 क्वेश्चन रहे, टेस्ट लगातार रहेंगे, है ना। तो अभी समय के अभाव के कारण इसीलिए एक टेस्ट को दो भागों में तोड़ना पड़ रहा है। तो शुरू करते हैं आज का मेरे प्यारे प्यारा सा टेस्ट, और आधुनिक भारत का ये टेस्ट रहने वाला है। और लगभग जो क्वेश्चन हैं हमारे <clears throat> 25 क्वेश्चन में थे 12 या 13 क्वेश्चन हो चुके थे, बाकी क्वेश्चन आज करेंगे। और वही 2 नंबर का एक क्वेश्चन है, और कल 18-19 मिनट का ये टेस्ट रहा था, बचा कुचा समय में आज कंप्लीट करेंगे। तो स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल Shri Educators पर। मैं विजय संकल्प प्रत्येक दिन लेके आता हूं आपके लिए सुबह 9 बजे TEST SERIES उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए और R O A R O री एग्जाम को लेकर। अभी हाल में ही नोटिफिकेशन भी आने वाला है कि इलाहाबाद आर ओ का ए आर ओ का एग्जाम भी आने वाला है और फार्म भी आने वाले हैं, तो उसको लेकर भी हम TEST SERIES चलाएंगे। तो बस आपका सपोर्ट चाहिए दोस्तों कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना है, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है, हिस्सा लेना है, ठीक है। पिछला टेस्ट हमारा यहाँ तक कंप्लीट हो चुका था, इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताया, ठीक है, नहीं बताया तो मैं बता देता हूँ। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन सी, 1831 में हुआ था ये, संयुक्त रूप से हो एवं मुंडाओं की जनजातियों द्वारा संयुक्त रूप से किया गया विद्रोह, हो या फिर मुंडा विद्रोह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 की बात करेंगे आज हम। निम्नलिखित को कालानुक्रमिक क्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है। ऑप्शन 4 दिए हुए, ऑप्शन 1 34वीं नेटिव इन्फेंट्री का विद्रोह, ऑप्शन 2 22वीं नेटिव इन्फेंट्री का विद्रोह, ऑप्शन 3 36वीं नेटिव इन्फेंट्री का विद्रोह और ऑप्शन 4 37वीं नेटिव इन्फेंट्री का विद्रोह। तो इसमें 1 2 3 4 सारे के सारे क्रम से हैं, तो इसका राइट आंसर डी हो गया। क्वेश्चन नंबर 15 की बात करेंगे। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चुनाव करना है। 4 विकल्प दिए हुए हैं, कोई 3 2 या 4 के 4 सही रहने वाले हैं। ऑप्शन 1 प्रयागराज में सेवा समिति की स्थापना की गई थी। प्रयागराज के अंदर, जो पहले इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था, वहां पर सेवा समिति की स्थापना की गई, करेक्ट है। ऑप्शन 2 सेवा समिति की स्थापना 1914 में की गई थी, ये भी सही है। ऑप्शन 3 हृदयनाथ कुंजरू ने सेवा समिति की स्थापना की थी, हाँ जी ठीक है।
ऑप्शन चार, ब्रिटिश सरकार द्वारा केसरी में उत्तेजक लेखों के लिए बाल गंगाधर तिलक को दो बार पर दो बार आरोप लगाया गया था। कौन सी में? केसरी पे उत्तेजक लेखों के लिए बाल गंगाधर तिलक पर दो बार आरोप लगाया गया था। तो बताइए कितनी बार लगाया गया था, कमेंट बॉक्स में बताइए। ये तो सही नहीं है, तो इसी को लेकर ऑप्शन चार हटा दीजिए, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो तीन सही है शुरू के, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो गया। एक दो तीन। हृदयनाथ कुंजरू ने सेवा समिति की स्थापना प्रयागराज के अंदर 1914 में की थी। क्वेश्चन नंबर 16 की बात करेंगे। निम्नलिखित में से एक गलत विकल्प का चुनाव करना है हमें। चार विकल्प है, कोई एक गलत रहने वाला है। ऑप्शन ए 1781 के संशोधन अधिनियम या फिर 1781 का सेटलमेंट एक्ट के अंतर्गत कोलकाता के सभी निवासियों को सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में रखा गया था, करेक्ट है। ऑप्शन बी 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट, रेगुलेटिंग अधिनियम या रेगुलेटिंग एक्ट के अंतर्गत बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल के रूप में नॉमिनेट कर दिया और उनकी सहायता के लिए चार सदस्यों की एक कार्यकारी परिषद बनाई थी, करेक्ट एकदम। ऑप्शन सी भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन में आया था, ठीक है। इसके अंतर्गत सत्ता का हस्तांतरण यानी ट्रांसफर ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन को कर दिया गया और इस समय जो वाइसराय बने थे पहले लॉर्ड कैनिंग बने थे, एकदम करेक्ट। तीनों के तीन ऑप्शन सही है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाना चाहिए कि नन ऑफ these, इसमें से कोई भी सही विकल्प नहीं है, तो इसका राइट आंसर डी हो गया। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करेंगे। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चुनाव करना है। चार विकल्प दिए हुए हैं, कोई एक सही रहने वाला है। ऑप्शन ए लॉर्ड मेयो ने भारत और अफगानिस्तान के मध्य सीमा निर्धारण के लिए डोरंड आयोग की स्थापना की थी, गलत। ऑप्शन सी लॉर्ड लैंसडाउन ने पुलिस विभाग का गठन किया था, यह भी सही नहीं है। ऑप्शन डी लॉर्ड कैनिंग ने कृषि एवं वाणिज्य विभाग की स्थापना की थी, यह भी सही नहीं है। तो ऑप्शन बी जो है लॉर्ड मिंटो द्वितीय बंग भंग विरोधी आंदोलन और स्वदेशी आंदोलन को दबाने का प्रयास किया गया इसके द्वारा, लॉर्ड मिंटो द्वितीय, ये एकदम करेक्ट है। 1906 में आया था ये और 1906 से 1910 तक रहा लगभग। तो इसके द्वारा जो बंग भंग विरोधी आंदोलन था और स्वदेशी आंदोलन, तो उसको दबाने का प्रयास किया गया। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, निम्नलिखित को कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है। ऑप्शन चार दिए हुए हैं। ऑप्शन एक, वेल्स, प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत यात्रा। ऑप्शन दो, सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग की नियुक्ति। ऑप्शन तीन, रेलवे बोर्ड की स्थापना। और ऑप्शन चार, मॉन्टेग्यू मॉन्टेग्यू की घोषणा। तो देखिए क्रम से हैं, ऑप्शन एक दो तीन चार, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाना चाहिए। सारे के सारे क्रम से लगाए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चुनाव करना है। तीन विकल्प हैं, कोई ए दो या तीन विकल्प रहने वाले सही है। ऑप्शन एक, 1800 चार्टर एक्ट के अंतर्गत ईसाई मिशनरियों को भारत में जाकर ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार की आज्ञा प्रदान की गई, एकदम करेक्ट ऑप्शन। ऑप्शन दो, 1833 के चार्टर एक्ट के अंतर्गत चाय के व्यापार और चीन के साथ व्यापार पर कंपनी के एकाधिकार को पूर्णतः समाप्त कर दिया, एकदम करेक्ट। सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट के अंतर्गत कम भारत में कंपनी के कब्जे वाले क्षेत्रों को पहली बार ब्रिटिश अधिकृत भारतीय क्षेत्र का नाम दिया गया, ये भी एकदम करेक्ट है। देखिए इससे संबंधित लेक्चर प्लेलिस्ट बनी हुई है और ये करा रखे हैं बड़े ही विस्तार पूर्वक, इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्राप्त करा दिया जाएगा, तो आप सब उनको एक बार अच्छे से जरूर देख लीजिएगा। बेसिक जो ये क्वेश्चन है ना, जैसे चाय के व्यापार, चीन के साथ व्यापार 1833 के चार्टर एक्ट के माध्यम से ही हटाया था, और ईसाई मिशनरी भारत में अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के माध्यम से आए थे। जैसे पहले की कोई इंसान है और वो दबंगगिरी कर रहा है, तो पहले उसको दबंगगिरी ख़त्म करने हेतु उसकी उसको एक आम सभ्य इंसान बनाने के लिए ब्रिटिश द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को पहले इंसान बनाया गया 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से 1786 तक। फिर इसके पश्चात इसको इंसान बना दिया। अब इंसान बन गया तो ये दबाव मानेगा मानेगा तो इसको एक चार चेतावनी भी दी गई 1793 से लेकर 1853 तक। फिर जब 1853 तक इनको चार चेतावनी दी, अठारह सौ सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट, 1813 का चार्टर एक्ट, 1833 का चार्टर एक्ट और 1853 के चार्टर एक्ट के माध्यम से फिर इसको कहा कि भाई अब अपना टंडेरा उठाओ और निकल जाओ। तो फिर 1857 की हमारे देश के अंदर क्रांति होती है और क्रांति के अंदर <clears throat> बड़ा ही विध्वंस किया जाता है अंग्रेजों का, और अंग्रेजों द्वारा भी नरसंहार किया जाता है, तो कहीं ना कहीं ये विद्रोह दबा दिया जाता है। परंतु फिर भी हमारे देश के अंदर पहला राष्ट्रवादी आंदोलन, समग्र नहीं कह सकते परंतु समग्र पूर्ण संपूर्ण से भी कम नहीं कहा जा सकता, तो पहला राष्ट्रवादी आंदोलन 1857 की एक तरीके से सही था और उसने एक राष्ट्रीय चेतना की भी अलग जगाई।
विफल पड़ा रहा हो, परंतु कहीं ना कहीं हमारे देश के अंदर राष्ट्रीय चेतना जरूर जगा के गया है। और राष्ट्रीय चेतना का मतलब कि अपने राष्ट्र के प्रति प्रेम उत्पन्न करना, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। यहाँ से बड़ा विस्तार पूर्वक मैंने आपको करा रखे हैं, तो आप जरूर जाके देखिएगा प्लेलिस्ट पर। तो इसका राइट ऑप्शन हमारा डी हो गया, सारे के सारे विकल्प हमारे करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बीस की बात करने वाले हैं। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना है। चार विकल्प हैं, दो विकल्प या तीन विकल्प सही रहने वाले, सारे के सारे सही रहने वाले। भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत भारत का शासन जो है कंपनी के हाथों से हटाकर ताज ने, ब्रिटिश ताज ने अपने हाथ में ले लिया था। हाँ जी, एकदम सही है। भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत गवर्नर जनरल को हटा दिया गया और उसकी जगह नई पोस्ट का सर्जन किया गया, वायसराय। अब वह भारत में ताज का रिप्रेजेंटेटिव यानी प्रतिनिधि हो गया था, यह भी करेक्ट है। ऑप्शन तीन, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत भारत सचिव और उसकी एक परिषद, भारत परिषद की स्थापना भी की गई। हाँ जी, एकदम करेक्ट है। और भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत board of control, court of director को पूर्णतः समाप्त कर दिया, यह भी एकदम करेक्ट है। तो राइट आंसर हमारा डी हो गया। भाई जाहिर सी बात है, ईस्ट इंडिया कंपनी को हटाया गया है तो उसके लिए जो व्यवस्था की गई थी उसी तरीके से दोबारा ऐसी व्यवस्था की जाएगी, क्योंकि इन्हें समझ में आ गया था कि अब भारत के अंदर अगर शासन करना है तो भारत का सहयोग लेना कंपलसरी यानी कि अनिवार्य है। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करेंगे। यहाँ पर हमें चार विकल्प दिए हुए हैं और इनको कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है। देखिए option एक, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, फिर ऑप्शन दो, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, ऑप्शन तीन, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, ऑप्शन चार, डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये सारे के सारे क्रम से लगाए गए हैं एक साथ। तो पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई, फिर उसके पश्चात स्थापना हुई, फिर डेनिश की, फिर फ्रांसीसी की, फिर लास्ट में हुई डच की। तो डी इसका राइट आंसर हो गया। इनके सन आप, सॉरी डी नहीं होगा इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा बी। देखिए पहले तो east British East India company की स्थापना हुई, एकदम करेक्ट है। फिर उसके पश्चात डच आए थे, फिर इसके पश्चात आए थे हमारे देश के अंदर डेनिश, लास्ट में फ्रांसीसी आए थे। सबसे अंतिम रूप से जो आए थे वो फ्रांसीसी आए थे, और सबसे पहले आए थे हमारे देश के अंदर पुर्तगीज यानी पुर्तगाली, और सबसे लास्ट में गए थे पुर्तगाली। क्लियर? तो राइट आंसर हमारा 21 का क्या हुआ, बी, एक चार दो तीन।
क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना है। चार विकल्प हैं, कोई तीन, कोई दो या फिर कोई तीन या कोई दो ही विकल्प सही रहने वाले हैं, एक गलत होने वाला है। तो ऑप्शन ए है जे ई डी बैथ्यून ने कलकत्ता में कन्या विद्यालय की स्थापना की थी, जो बाद में बैथ्यून कॉलेज के नाम से प्रसिद्ध हुआ, करेक्ट है। ऑप्शन बी दो बी एम मालाबारी ने बाल विवाह के विरुद्ध एक संघ की स्थापना की थी, हाँ जी ठीक है। ऑप्शन तीन अक्षय कुमार दत्त ने बाल विवाह के विरुद्ध चिकित्सकीय जो चिकित्सकीय मत है को रखने का काम किया था, एकदम करेक्ट है। ऑप्शन चार ईश्वरचंद विद्यासागर ने 1856 में कलकत्ता में संस्कृत कॉलेज के प्राचार्य बने थे, तो ये गलत है। कब बने थे ये कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे। तो राइट आंसर हमारा 1 2 3 4 ऑप्शन ए हो गया, ए इसका राइट आंसर। शुरू के तीन हमारे एकदम करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना है। चार विकल्प हैं, इनको मैच करना है, कोई एक गलत रहने वाला है। तो पहला ऑप्शन है हमारा लॉर्ड विलिंगडन, इस ये विलिंगटन है, ये विलिंगडन नहीं विलिंगटन, इसके समय में तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था, एकदम करेक्ट है। ऑप्शन दो लॉर्ड इरविन, कांग्रेस ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन का बहिष्कार किया इसी के समय में, ये भी करेक्ट है क्योंकि गांधी जी जेल में थे। ऑप्शन तीन लॉर्ड रिपन काकोरी ट्रेन डकैती, ये तो नहीं होगा, तो कौन होगा ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, इरविन होगा या और कोई। लॉर्ड वेवल, इसके समय में लॉर्ड वो वेवल योजना और शिमला सम्मेलन हुआ था, ये भी करेक्ट है, यानी कि 1 2 4 इसका राइट आंसर। ऑप्शन डी में इसका राइट आंसर तीन हटा दो ना, अपना आप ही निकल जाएगा आंसर, तो इरेडिकेशन मेथड, तो राइट आंसर हमारा डी हो गया, 1 2 4 हो गया। क्वेश्चन नंबर 24 और आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, और कोई एक गलत रहने वाला है, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चुनाव करना है। ऑप्शन ए भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम ब्रिटिश संसद द्वारा 18 जुलाई 1947 को पारित किया गया था, एकदम करेक्ट ऑप्शन है। कब? 18 जुलाई 1947 में, कहां पर? ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम यानी कि इंडियन फ्रीडम एक्ट। ऑप्शन दो भारतीय स्वतंत्रता विधेयक 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश प्रधानमंत्री जो थे क्ले, क्लेमेंट एटली द्वारा हाउस ऑफ कॉमन्स में पेश किया गया था।
करेक्ट है। Option C Indian independence bill यानी भारतीय स्वतंत्रता जो विधेयक है वो 15 जुलाई 1947 में हाउस ऑफ कॉमन्स द्वारा और 16 जुलाई 1947 को house of Lords house of Lords house of Lords द्वारा पारित किया गया। ये भी एकदम करेक्ट है। देखिए जो ये हाउस ऑफ कॉमन्स है, जैसे हमारे यहाँ पर लोकसभा है ऐसे ही वहाँ पर हाउस ऑफ कॉमन्स है। जैसे यहाँ पर हमारे यहाँ पर हाउस ऑफ राज्यसभा है, ऐसे ही वहाँ पर हाउस ऑफ लॉर्ड्स है। मतलब कि लॉर्ड्स का मतलब वरिष्ठ और कॉमन्स मतलब आमजन के लिए। तो हाउस ऑफ कॉमन्स ब्रिटिश की संसद है, संसद के अंदर निचला सदन है, और हाउस ऑफ लॉर्ड्स ब्रिटिश संसद के ऊपरी सदन है, अपर हाउस है। ठीक है, तो दोनों के दोनों, तीनों के तीनों ऑप्शन हमारे सही हो गए। नेक्स्ट है ऑप्शन डी, भारतीय स्वतंत्रता विधेयक को राजकीय स्वीकृति 18 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्राप्त हुई। तो ये 18 जुलाई, ये 18 अगस्त, ये गलत है, ये 15 अगस्त को होगी थी, 14 अगस्त है ना। तो ऑप्शन डी हमारा गलत हो गया, तो राइट आंसर हमारा डी हो गया। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करेंगे और इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से सही विकल्प का चुनाव करना है। ऑप्शन एक, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट की कमियों को दूर करने हेतु ब्रिटिश सरकार ने सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट पेश किया और इस एक्ट में जो नाम है वो ब्रिटिश प्रधानमंत्री विलियम पिट का नाम रखा गया। एकदम करेक्ट ऑप्शन है। ऑप्शन दो, जबकि इससे पहले ना सत्रह चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट से पहले इसमें अमेंडमेंट करने के लिए एक सेटलमेंट एक्ट आया था सत्रह सौ इक्यासी वाला। ठीक है। ऑप्शन दो, डेनमार्क ने भारतीय व्यापार हेतु 1620 में तंजोर पर अपना केंद्र स्थापित किया, एकदम करेक्ट है। किसने? डेनमार्क ने। कहां पर? तंजोर में। ऑप्शन तीन, फेडरिक फ्रेडरिक ऑसबॉर्न ने स्वतंत्रता के पश्चात भारत की तटस्थता को नीति को भारत की तटस्थता की नीति को अनैतिक तटस्थता कहा था, गलत है, सही नहीं है। ऑप्शन चार, पोर्टो नोवा की लड़ाई सत्रह सौ तिरासी में मैसूर के हैदर अली और सर आयरकूट के नेतृत्व में कंपनी के मध्य हुई थी, ये भी गलत है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए है केवल एक और दो, ऑप्शन बी है केवल एक दो तीन, ऑप्शन सी है दो तीन चार और ऑप्शन डी है एक दो तीन चार। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है बताइए फटाफट, जबकि मैंने अच्छे से हिंट और सारा क्वेश्चन कंप्लीट कर दिया।
तो मेरे प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 50 में आपका क्या स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। दो पार्ट में हमारा टेस्ट नंबर 50 रहा है और अच्छे से मज़ा आ रहा होगा टेस्ट लगाते हुए। तो एक काम ज़रूर करिएगा कि अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर करिएगा। कंपटीशन आपका आपके साथ है, ना कि किसी अन्य के साथ है। और साथ ही सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और लाइक्स कमेंट ज़रूर करिएगा। कहीं कोई डाउट हो उसको लेकर भी ज़रूर कमेंट करिएगा और कोई सजेशन देना चाहते हो तो सजेशन भी दे सकते हैं। तो मिलते हैं फिर मेरे प्यारे दोस्तों नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट टेस्ट में, नई उमंग नई ऊर्जा के साथ टेस्ट नंबर 51 में। बने रहिए Shri Educators यूट्यूब चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।